नमस्कार दोस्तों, जनता का दिल जीतकर congress ने चुनाव तो जीत लिया है, लेकिन कर्नाटक का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा ये तय करने में congress ने जो प्रोसेस अपनाया है दोस्तों, उसने भी कर्नाटक की जनता का दिल जीता है। दोस्तों, कर्नाटक के सीएम के लिए congress के सामने दो दावेदार थे। पहले दावेदार का नाम है Siddaramaiah और दूसरे दावेदार का नाम है dk shiv kumar. ये दोनों ही कर्नाटक में congress के महत्वपूर्ण पिलर हैं। इन दोनों में Siddaramaiah का नाम लगभग लगभग congress से कर्नाटक के मुख्यमंत्री के तौर पर फाइनल है। अभी बात यहां खत्म नहीं होती है। congress ने सिर्फ सीएम का नाम फाइनल नहीं किया, बल्कि सीएम से ज्यादा तरजीह dk shiv kumar को देकर भारतीय राजनीति में और भारतीय मीडिया में बड़ी हलचल पैदा कर दी है, बड़ी खबर बना दी है। क्योंकि rahul ghandhi और खड़गे ने यह बात साफ कर दी है कि जब तक dk shiv kumar नहीं मानेंगे तब तक शपथ ग्रहण समारोह नहीं होगा। और यह बड़ी बात है कि अब भी dk shiv kumar से बातचीत चल रही है, वो क्या विभाग लेंगे, वो कैसे काम करना चाहते हैं, उनसे बातचीत congress कर रही है। congress dk shiv kumar को डिप्टी सीएम का पद ऑफर कर रही है, तीन चार बड़े मंत्रालय भी ऑफर कर रही है। congress के सामने dk shiv kumar को मुख्यमंत्री न बनाने की दोस्तों मजबूरी है कि जिस तरह से, और वो मजबूरी इस तरह इस तरह से है, ये मजबूरी है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ईडी को इस्तेमाल करती है, उस पर ईडी के इस्तेमाल करने के आरोप लगते हैं कि सत्ता ईडी का इस्तेमाल करती है, सत्ता सीबीआई का इस्तेमाल करती है, तोता है, ऐसे है वैसे है, सब आरोप लगते हैं भारतीय जनता पार्टी के ऊपर। तो उससे बचने के लिए, क्योंकि rahul ghandhi के मामले में भी बड़ा उदाहरण congress ने देखा है, congress ने महाराष्ट्र का भी बड़ा उदाहरण देखा है सरकार पलटते हुए, congress ने मनीष सिसोदिया की भी गिरफ्तारी देखी है। इधर उधर की तो बात छोड़ दी, rahul ghandhi ने अपनी खुद की सांसदी जाते हुए देखा है। तो congress ने इस बार कर्नाटक की का मुख्यमंत्री बनाने के लिए बहुत फूक फूक कर कदम रखे हैं। तो congress ये बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहती है कि सरकार बने और सरकार किन्हीं कारणों से गिर जाए, सरकार मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी हो जाए और सरकार सरकार उस उस स्थिति में असहज हो जाए। मान लीजिए आज congress ने dk shiv kumar को सीएम बना दिया और कल ईडी ने डीके को मनीष सिसोदिया की तरह उठा लिया तो क्या होगा? मान लीजिए अगर महाराष्ट्र वाली कहानी कर्नाटका में भी दोहरा दी गई तो क्या होगा? क्योंकि dk shiv kumar के ऊपर ईडी ने पहले से ही कई केसेस कर रखे हैं। मेरे ख्याल से कुछ 19 के करीब केसेस हैं जिनमें एक दो केस ईडी ने भी dk shiv kumar के ऊपर किए हुए हैं, जिनकी पूछताछ समय-समय पर चलती रहती है।
dk shiv kumar कर्नाटक में छोटे नेता हैं, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। Siddaramaiah बड़े नेता हैं, ऐसी बात भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि dk shiv kumar congress के अध्यक्ष हैं कर्नाटक में। Siddaramaiah जब अगर पिछड़ों के नेता हैं तो dk shiv kumar वोकलिंगा समुदाय से आते हैं, वो भी बड़े बड़े समुदाय के नेता हैं। और इस बार कर्नाटक में उनको चुनाव जिताने, कर्नाटक में congress को चुनाव जिताने के लिए डीके ने बहुत मेहनत की, तब जाकर ये परिणाम आए हैं। और इन सब में एक चीज़ और है दोस्तों कि जो Siddaramaiah आज मल्लिकार्जुन खड़गे के पास खुद को सीएम बनाने के लिए गए हैं, ये इंटरेस्टिंग बात है। वही Siddaramaiah और वही मल्लिकार्जुन खड़गे 2013 में खुद सीएम बनने के लिए आमने सामने थे। तो 2013 में मल्लिकार्जुन खड़गे चाहते थे कि वो सीएम बने और Siddaramaiah चाहते थे वो सीएम बने, लेकिन उस समय पर Siddaramaiah ने बाजी मारी थी। और आज वक्त का पहिया घूमकर ऐसी जगह आया है कि Siddaramaiah को जाना पड़ा है मल्लिकार्जुन खड़गे के पास सीएम बनाने की सिफारिश लेकर, उनसे बैठकें करनी पड़ रही हैं, क्योंकि आज की तारीख में congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हैं और सीएम बनाने कौन बनाया जाए, कौन सीएम होगा, इसका बहुत ज़्यादा दारोमदार उनके कंधों के ऊपर है। तो दोस्तों, कर्नाटका में सीएम कौन बने इसके लिए congress से ज़्यादा चिंतित भारतीय जनता पार्टी भी थी। भारतीय जनता पार्टी अपनी स्वपोषित मीडिया को लगाकर ये खबरें प्लांट कराने की कोशिशें कर रही थी, ऐसे आरोप भारतीय जनता पार्टी के ऊपर लग रहे थे, जिसका खंडन dk shiv kumar ने किया। ये खबरें चलाई गई कि dk shiv kumar कह रहे हैं कि अगर उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो वो इस्तीफा दे देंगे, congress के प्रदेश अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे देंगे और पार्टी से इस्तीफा दे देंगे। dk shiv kumar ने खुद खुद ये ये कहा कि अगर ऐसी खबरें चलाई गई, मीडिया ने ऐसी खबरें प्लांट की, तो जो जो मीडिया वो दिखाएगा, ऐसी खबरें दिखाएगा, उसके खिलाफ मैं मानहानि का मुकदमा करूंगा, मैंने ऐसी कोई बात नहीं कही। तो जैसे ही Siddaramaiah congress की तरफ से कर्नाटक के मुख्यमंत्री बनेंगे, ये बात सामने आई, सूत्रों के हवाले से बात सामने आने लगी, वैसे ही गोदी मीडिया में एक अजीब सा सन्नाटा छा गया, क्योंकि dk shiv kumar को अगर अगर मुख्यमंत्री बनाया जाता तो dk shiv kumar को कमजोर करने के लिए जो पीछे सिस्टम लगा हुआ है उसके पास वजह थी, लेकिन Siddaramaiah को कमजोर करने के लिए, उनको जेल में डालने के लिए ईडी के पास, सीबीआई के पास, इन जैसी एजेंसीज के पास कोई वजह नहीं है। और इसीलिए congress ने Siddaramaiah को dk shiv kumar से ऊपर तरजीह दी है। कल बेंगलुरु में कर्नाटक का मुख्यमंत्री कौन होगा वो सामने आ जाएगा। कल बेंगलुरु में Siddaramaiah शपथ ले सकते हैं, क्योंकि congress के किसी भी नेता ने, किसी भी अध्यक्ष ने, किसी भी पदाधिकारी ने, किसी भी आधिकारिक TWITTER हैंडल से अभी तक Siddaramaiah के नाम का ऐलान नहीं हुआ है।
तो कौन बनेगा कर्नाटक का सीएम, इसके एक जवाब में हम कह सकते हैं कि Siddaramaiah बनेंगे कर्नाटक के सीएम। और इसका जो दूसरा पुष्ट जवाब है, पुष्ट जवाब अभी भी खाली है, क्योंकि हम सच्चाई और सूत्रों के बीच में फ़र्क करना जानते हैं। हम वो मीडिया नहीं है जो मीडिया आपको कुछ भी बताकर कहीं से भी बताकर चला जाए। तो अभी तक जब तक ये वीडियो बन रहा है तब तक नाम फाइनल नहीं है, लेकिन Siddaramaiah लगभग लगभग तय है कि कर्नाटक के अगले सीएम Siddaramaiah बन सकते हैं। और कहा यह भी जा रहा है कि एक फॉर्मूला लागू किया गया है जिसमें Siddaramaiah 2 साल के मुख्यमंत्री होंगे और उसके अगले 3 साल dk shiv kumar को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। कैसे आगे क्या होगा, आगे क्या घटनाएं घटित, घटित होंगी वो हम आपको बताएंगे। इस वीडियो में भी इतना ही। नमस्कार। Ulta Chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करिए।